दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे HP TET 2013 की। दोस्तों, जैसे कि हम लोगों ने आप लोगों से वादा किया था कि 2012 से लेके टिल डेट तक जितने भी TET के पेपर हुए हैं उन सभी के हम लोग सीरीज के रूप में आपको वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे और आप लोगों ने भी इसमें बहुत सारा प्यार दिया है। दोस्तों, अगर आप लोग इस सीरीज को फॉलो कर लेते हैं तो मैक्सिमम चांसेस होंगे कि आपके क्वेश्चन जो वो ठीक हो जाएंगे। और बहुत सारे बच्चों ने पिछले साल हमारे चैनल को फॉलो किया है और उसके बाद उनका TET जो है पास हो गया है। और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनके दो दो नंबर से, एक एक नंबर से TET जो वो रह जाता है, क्योंकि इसका सबसे बड़ा कारण ये भी होता है कि वो बहुत सारे मटेरियल पढ़ते हैं लेकिन जो इंपॉर्टेंट मटेरियल होता है उसे वो नहीं पढ़ते हैं। तो इन वीडियो के माध्यम से आपको इंपॉर्टेंट कंटेंट जो वो प्रोवाइड करवाया जाएगा। आपको सिर्फ पाँच या दस मिनट देने हैं, इससे आपकी रेगुलर स्टडी भी हो जाएगी, आपकी रिवीजन भी हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं राष्ट्रपति की संकटकालीन शक्तियां किस संविधान से ली गई है। दोस्तों जो संविधान है हमारा वो किस देश से लिया गया है, किस देश से बोरो किया गया है, वहां से संविधान, वहां से क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं। और यहाँ पे पूछा गया कि राष्ट्रपति की जो संकटकालीन शक्ति है वो किस देश के संविधान से ली गई है। दोस्तों वो जर्मन के वाइमर संविधान से ली गई है। और अगर आप लोग राष्ट्रपति की बात करें तो यहाँ पे ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि राष्ट्रपति को उनके पद से कैसे हटाया जाता है। तो दोस्तों राष्ट्रपति को उनके पद से हटाने की जो प्रक्रिया है वो इंपीचमेंट में आती है, महाभियोग में आती है और ये आर्टिकल 61 में आती है। दोस्तों जब राष्ट्रपति पर महाभियोग लगवाया लगाया जाता है तो उससे महाभियोग लगाने से पहले राष्ट्रपति को 14 दिन पहले इन्फॉर्म करना पड़ता है। दोस्तों ये भी प्रश्न काफी बार पूछे जाते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद, कौन सा आर्टिकल संवैधानिक उपचारों के अधिकार का वर्णन करता है? तो ये आपके पास आर्टिकल 32 है। दोस्तों यहाँ पे प्रश्न पूछा जाता है कि आर्टिकल 32, दोस्तों संवैधानिक उपचारों का अधिकार का मतलब क्या है? जैसे कि आपके पास जो राइट होते हैं, जो आपके पास सिक्स फंडामेंटल राइट है, सेवन थे पहले, एक रिमूव कर दिया गया था, संपत्ति का अधिकार को रिमूव कर दिया गया है, अब उसे कानूनी अधिकार बना दिया गया है। दोस्तों जो छह आपके पास फंडामेंटल राइट हैं, जब उनको सही तरीके से उनका हनन होता है, उनको फॉलो नहीं किया जाता है, तो उस समय जब आपको लगता है कि आपके अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में जा सकते हैं। तो ये जो आपके पास अधिकार है ये आपके बाकी मौलिक अधिकारों को, बाकी फंडामेंटल राइट को सेव करता है। इसलिए यहाँ पे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा और हृदय भी कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, भारत में हमारी मिली जुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना क्या है? दोस्तों यहाँ पे आप लोग मौलिक कर्तव्य है, ये हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज में आता है, आपने फंडामेंटल ड्यूटीज को भी देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भारत में संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट भी है। दोस्तों ये लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा के अध्यक्ष जो है वो संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। लेकिन दोस्तों जो ज्वाइंट सेशन होता है, ज्वाइंट सेक्शन होता है, सेशन जो होता है वो कौन बुलाता है? वो राष्ट्रपति बुलाता है। इसकी अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर करते हैं।
भारत में इकहत्तरी जिसे सिंगल सिटीजनशिप कहते हैं, यह सिद्धांत कहां से लिया गया है? सही जवाब होगा इंग्लैंड से। इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप है, अमेरिका में डबल है, तो आप लोग इसे भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान के किस भाग में? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। फंडामेंटल ड्यूटीज जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस भाग में है? तो आप लोग यहां पे देख पा रहे हैं फोर ए में। भारत के राष्ट्रपति को कौन पदच्युत कर सकता है? दोस्तों संसद में पार्लियामेंट के द्वारा ही राष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है। संसद के निम्न सदन को किस नाम से जाना जाता है? तो लोकसभा के, और उच्च सदन जो है वो राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पे कई बार इनकी सीटें भी पूछी जाती हैं, तो सीटें आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे पांच सौ बावन सीटें होती हैं, पांच सौ पचास जो सीटें होती हैं प्लस दो जो सीटें होती हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा नॉमिनेट किए थे एंग्लो इंडियन, और जो आपके पास दो सौ पचास सीटें होती हैं वो राज्यसभा के लिए होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश यहां सिर्फ फ्रेंच ही बोली जाती है? तो सही जवाब होगा पांडिचेरी। भारत के सबसे लंबी भूमि किस देश से लगती है? दोस्तों ये इंडिया की बाउंड्री है वो किस देश के साथ लगती है? काफी बार प्रश्न पूछा गया, बांग्लादेश से, और बांग्लादेश की जो राजधानी है वो ढाका है। काफी बार प्रश्न ये भी पूछा गया। भारत का बिस्मार्क कौन था? सरदार पटेल। लैप्स की नीति का प्रारंभ किसने किया? डलहौजी ने, लॉर्ड डलहौजी ने। दोस्तों लॉर्ड डलहौजी जो है वो उनको रेलवे का जनक भी कहा जाता है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाते हैं ये दोस्तों। रणजीत सिंह किस सिख मिसल से संबंधित थे? कन्हैया थे, कन्हैया जो उनका सिख मिसल था उनसे वो रिलेटेड थे। शासनकाल में कौन चीनी तीर्थयात्री भारत में आया था? दोस्तों इस प्रश्न को हम लोगों ने हिस्ट्री में कवर किया हुआ है, काफी बार प्रश्न ये भी पूछा गया है। ह्वेन सांग, यहाँ पे आप लोग जो मैच कर सकते हैं ह से ह। किस मुगल शासक ने पुनः जजिया कर लगाया था? तो सही जवाब होगा औरंगजेब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, अमेरिका में गदर पार्टी का संचालन किसने किया? सही जवाब है लाला हरदयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पांच में। दोस्तों आप लोगों ने पूरी डेट याद रखनी है, सोलह अक्टूबर, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पांच में। दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, अगर मैं किसी क्वेश्चन को गलत डिस्कस कर देता हूँ तो आप लोग, अगर आपके पास सही नॉलेज है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिएगा। दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस किए जा रहे हैं। टोडरमल किससे संबंधित है? सही जवाब है भू राजस्व सुधार से, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से थी। किन दो महान मुगल सम्राटों ने स्वयं अपनी यादों को लिखा, जिसे बाबर और जहांगीर ने। महात्मा गांधी को अंग्रेजी सरकार द्वारा दिया गया टाइटल जिसे उन्होंने त्याग दिया था, केसर ए हिंद। दोस्तों महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में गुजरात के पोरबंदर में हुआ था, और दोस्तों इनको केसर ए हिंद की उपाधि दी गई थी जिसे इन्होंने वापस कर दिया था। उपनिषद क्या है? सही जवाब होगा हिंदू दर्शन का ये सोर्सेज हैं दोस्तों।
शाहजहां के बनाए शाहजहां द्वारा शाहजहां के बनवाए किस भवन में तख्ते ताउस था? दीवान आम। सिंधु घाटी सभ्यता का नगर लोथल कहां पर स्थित है? सही जवाब होगा गुजरात में। और सिंधु घाटी सभ्यता जो अब वो कहां पे है? वो पाकिस्तान में है। मोहनजोदड़ो के बारे में भी पूछा जाता है तो मोहनजोदड़ो कहां पे है? वो भी आपके पास पाकिस्तान में है। त्रिपिटक किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? सही जवाब होगा बौद्ध धर्म। दोस्तों आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखना है, आपने वीडियो को बीच में नहीं छोड़ना है। शेर शाह द्वारा निर्मित निर्मित स्मारक कौन सा है? तो यहां पे आप लोग देख पा रहे हैं किला ए कुलना जो कि दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, दूसरे विश्व युद्ध का काल क्या है? तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं उन्नीस सौ उनतालीस से लेके उन्नीस सौ पैंतालीस तक जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था वो 1914 से लेके 1980 के बीच में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, भारत के किस वायसराय के समय में Indian penal code IPC, civil procedure code CPC और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सीआरपीसी पारित हुए थे? सही जवाब होगा लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। जब भारत आजाद हुआ तब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो सही जवाब होगा क्लेमेंट एटली। काफी बार प्रश्न पूछा गया, जब इंडिया आजाद हुआ था उसमें इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे वो क्लेमेंट एटली थे। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय मुख्य मुख्य जो उनका हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? तो वो है न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 1945 में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, एस्किमो खाना खाना बदोश कहाँ के शिकारी हैं? सही जवाब होगा यूरेशिया के। भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? यह भी प्रश्न काफी बार पूछा गया है दोस्तों, इसे कहा जाता है मैकमोहन रेखा। भारत के किस क्षेत्र में ग्रीष्मकालीन मानसून सबसे पहले आता है? सही जवाब होगा पश्चिमी घाट में। मन्नार के स्थित है? सही जवाब है तमिलनाडु के पूर्व में। दलाल स्ट्रीट कहां पर स्थित है? सही जवाब है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जोजिला दर्रा किनके बीच में है? कश्मीर घाटी और लद्दाख में। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहां पर स्थित है? सही जवाब है राजस्थान की इंदिरा गांधी नहर किस नदी से जल प्राप्त करती है? सही जवाब होगा सतलुज और ब्यास से। इंदिरा पॉइंट कहां पर स्थित है? सही जवाब है अंडमान निकोबार में। विश्व और भारत के सबसे बृहत मैंग्रोव वन कहां पाए जाते हैं? सही जवाब है सुंदरबन में। अरावली पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? सही जवाब होगा फोल्डेड पर्वत के बारे में। दोस्तों सर्वश्रेणी जो सबसे खून प्राप्त कर सकता है वो कौन सा ब्लड ग्रुप है? तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं ए बी। हमारे चार प्रकार के ब्लड ग्रुप होते हैं, ए बी, ए बी और ओ। विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा किसने बनाई थी? Leonardo da Vinci. दोस्तों अगर आप इनकी बायोग्राफी पढ़ें तो काफी अच्छी है, जिसमें कि ये मल्टी टैलेंटेड है, ये हर प्रकार की फील्ड में इन्होंने काम किया हुआ है। मोनालिसा और लास्ट सपर इनकी पेंटिंग थी। भारत में सबसे ज्यादा राजस्व किससे प्राप्त होता है? सही जवाब उत्पाद शुल्क से। भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है? यह भी प्रश्न काफी बार पूछा गया और बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गलत करते हैं इस क्वेश्चन को। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं भारत की जो इकोनॉमी है वो मिश्रित इकोनॉमी है। मिश्रित का मतलब यह हुआ कि उसमें सरकारी सेक्टर भी आता है और प्राइवेट सेक्टर भी आता है।
हिमाचल प्रदेश से झांसी की रानी लक्ष्मीबाई स्त्री शक्ति पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? सही जवाब होगा किंकरी देवी ने। कहां पर स्थित है? सही जवाब है त्रिलोकपुर में। शिमला का गेट गेटरी थिएटर आम जनता को कब समर्पित किया गया था? डेट देख पा रहे हैं आप लोग, अठारह सौ सतासी ईस्वी को। हिमाचल प्रदेश के किस व्यक्ति को पहला विक्टोरिया क्रॉस प्राप्त हुआ है? सही जवाब होगा जमादार लालाराम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के धरोहर गांव परागपुर की किस महिला ने 300 वर्ष पुराना घर धरोहर गांव के लिए दान दिया था? सही जवाब होगा दुर्गा दे, दुर्गा देवी ने। तो दोस्तों ये आज की वीडियो थी। और दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताना चाहता हूँ। दोस्तों हमारा दूसरा चैनल है awesome math sorry awesome study with Sunil Jaswal, जिसमें कि आप लोग लेटेस्ट जितनी भी अपडेट होती हैं एजुकेशन से रिलेटेड, कोई भी किसी भी प्रकार के एंट्रेंस एग्जाम या किसी भी प्रकार की कोई भी खबर होती है वहाँ पे हम लोग बहुत जल्द आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। अगर आप लोग चाहें तो उस चैनल पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों वहाँ पे काफ़ी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको समय रहते जो है पहुँचाई जाती है। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था। फिर भी अगर आपके मन में प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच, दिल से।